हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। आज बात करेंगे ब्रह्म मुहूर्त में अगर आपको ये तीन संकेत प्राप्त हो रहे हो तो आप हैं बहुत ही भाग्यशाली इंसान। इष्ट देव ने आपको चुना है, प्रकृति की शक्तियों ने आपको चुना है। जो वीडियो में हम आज आपको ये तीन संकेत बताने जा रहे हैं, ये किसी भाग्यशाली व्यक्ति को ही प्राप्त होते हैं। देखिएगा, अगर आप भी को भी ये सारे संकेत प्राप्त हो रहे हों तो आपके ऊपर भी दिव्य शक्ति की बहुत अनुकृपा है, बहुत ही आपके ऊपर प्रसन्न है आपके इष्ट देव। आइए बात करते हैं इसी टॉपिक के ऊपर। वीडियो में बने रहना, वीडियो को स्किप मत करना, पूरी सुनना वीडियो को, ताकि सारी बातें आपको अच्छे से समझ में आए और आप वीडियो का लाभ उठा पाएँ। देखिए दोस्तों, जिन लोगों की आंखें ब्रह्म मुहूर्त में खुलती है और उनको घंटी घड़ियालों की आवाज़ें या फिर चालीसा की आवाज़ें या फिर स्तुति सुनाई देती है तो उनके ऊपर इष्ट देव की बहुत सारी कृपा दृष्टि होती है। अगर सपने में भी उनको इष्ट देव के दर्शन प्राप्त हो रहे हों या फिर किसी मंदिर के दर्शन हो रहे हों या किसी भी ऐसी चीज़ के बार बार दर्शन हो रहे हों या फिर सपने में दिखाई दे रहे हों तो समझ जाइए कि आपके ऊपर दिव्य कृपा है। ये नहीं है कि सपने में एक बार ही आपको दर्शन हुए, नहीं, उनके जिसकी जो भी आपके इष्ट देव हैं उनकी कृपा आपके ऊपर जब होगी तो आपको उन्हीं से जुड़ी हुई बहुत सारी चीज़ें सपने में दिखना शुरू हो जाएंगी और वो एक बार नहीं बहुत बार आपको दिखाई देंगी। देखिए, बहुत लोगों को शिवलिंग दिखाई देते हैं या फिर शिव भगवान के मंदिर दिखाई देते हैं या फिर वो खुद को ऐसा लगता है सपने के माध्यम से कि वे मंदिर में बैठे हुए हैं और शिव भगवान की पूजा कर रहे हैं, शिवलिंग पर जल चढ़ा रहे हैं, बाबा की जोत लगा रहे हैं। तो ऐसा प्रतीत जब जिस जितने भी लोगों को होगा तो उनको उनके जो इष्ट देव हैं वे शिव भगवान हैं और उनको जब भी ये स्वप्न दिखाई दें तब भी तभी से उनको अपने इष्ट देव मानकर शिव भगवान की पूजा करना शुरू कर देना चाहिए। क्योंकि जिन लोगों को ब्रह्म मुहूर्त के समय सपने दिखाई देते हैं और वो सच होते हैं या फिर उनको किसी भी भगवान के दर्शन दिखाई देते हैं तो वे सत्य साबित होते हैं। उनके ऊपर उन्हीं इष्ट देव की कृपा होती है, उन्हीं भगवान की कृपा होती है। और ब्रह्मांडीय शक्तियां जो हैं वो ब्रह्म मुहूर्त के समय धरती पर आगमन सारी करती हैं और अप अपने भक्तों को आशीर्वाद दे करके जाती हैं, ढेर सारी उन्हें शक्तियां प्रदान करके जाती हैं। दूसरे संकेत के बारे में बात कर लेते हैं। जब भी आप अपनी पूजा में दीपक प्रज्वलित करते हैं और उसमें फूल आपको बना हुआ दिखाई दे, कमल के फूल के जैसा या फिर कोई पंखुड़ी के जैसा आपकी वो आकृति उसमें दिखाई दे या फिर आपको आपके इष्ट देव के दर्शन उसमें प्राप्त हों तो आप समझ जाइए आपकी पूजा, आपकी आराधना सही दिशा में जा रही है और आपके ऊपर आपके इष्ट देव की पूर्ण कृपा है, वे आपसे बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न है। आप अपनी पूजा, अपनी आराधना ऐसे ही करते रहें।
आइए बात कर लेते हैं अगले संकेत के बारे में। देखिए, बहुत से लोगों को सपने के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें दिखती हैं, बहुत सारे घटनाएँ उनके साथ घटित हो जाती हैं जो कि वो सत्य साबित हो जाती हैं। जिन लोगों के साथ भी ये सारी चीज़ें घटित हो रही हों और वो सत्य साबित हो रही हों तो वे वे भी समझ जाए कि उनके ऊपर उनके इष्ट देव की बहुत अनुकृपा है और जो भी वे चीज़ें उनको दिख रही हैं और वे सत्य साबित हो रही हैं तो समझ जाइए कि कोई दिव्य शक्ति आपके साथ हर पल रहती है, हर पल आपके पास रहती है। होने वाली घटनाएँ, दुर्घटना के बारे में वो आपको सचेत करती हैं। देखिए, जब भी आपके साथ ये सारी चीज़ें हो रही हो तो आपको अपने इष्ट देव की पूजा करना शुरू कर देना चाहिए, उनके मंदिर जाना शुरू कर देना चाहिए और हो सके तो आप अपने घर में 11 दिन की या फिर 21 दिन की अखंड जोत का संकल्प लेकर के अखंड जोत आप स्थापित कर सकते हैं। इससे आपके घर में ढेर सारी शक्तियाँ आना शुरू हो जाएंगी आपके इष्ट देव की, और जो आपको ये सपने बार बार दिखते हैं और ये सत्य होते हैं, ये भी और ज़्यादा सिद्ध होना शुरू हो जाएंगे। स्वप्न सिद्धि आपको प्राप्त हो जाएगी, जिससे आपके ऊपर आपके इष्ट देव की बहुत सारी जो शक्तियाँ हैं वो आना शुरू हो जाएंगी, आपकी पूजा में स्थान वो बना लेंगी। देखिए, सपनों का आप अपना तात्पर्य होता है। बहुत बार आपको ऐसी चीज़ें भी दिखाई दे देती, दे जाती हैं जो आप दैनिक रूप में उनको देखते हैं, सोचते हैं, तब वो आपको दिखाई दे सकती हैं। लेकिन ये सपने वे सपने होते हैं जिनके बारे में आप सोचते नहीं हैं, जिनका आपको पता नहीं होता है और वो सत्य साबित हो जाते हैं। तो ये सपने वे होते हैं जो इष्ट देव से आपको जोड़ते हैं, जो आपको बार बार ये सचेत करते हैं कि आपके ऊपर आपके इष्ट देव की कृपा है, तभी तो आपको ये सपने दिखाई दिए और ये सत्य साबित हुए हैं। तो जिन लोगों के साथ ये सारी चीज़ें हो रही हैं वो कभी भी किसी और इंसान को ना बताएं, और क्योंकि और को बताने से आपके सपने जो हैं वे छिन्न भिन्न हो सकते हैं, क्या पता वो आपको दोबारा फिर ना दिखाई दें। तो आपको अगर कभी भी ऐसी भविष्य में होने वाली चीज़ें दिखाई दे रही हों या फिर स्वप्न दिखाई दे रहे हों, आप किसी के साथ भी शेयर मत की कीजिएगा। और हो सके तो बस आप अपने इष्ट देव को इतना पूजना शुरू कर दीजिए कि वो सारी चीज़ें आपको दिखाना शुरू कर दे और आप अलर्ट हो जाएं होने वाली घटना दुर्घटना के बारे में। मुझे आशा है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को अवश्य दबाएं ताकि जो मैं वीडियो डालूं सबसे पहले आपको प्राप्त हो। अब मुझे दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलूंगी आपको एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी को जय माता दी, जय माता दी, हर हर महादेव।